तो दोस्तों आज बात करेंगे UPI Lite के बारे में। फाइनली फ़ोनपे ने UPI Lite को लॉन्च कर दिया है। पहले भीम UPI Lite था, उसके बाद पेटीएम UPI Lite लेके आया, उसके बाद अब फाइनली फ़ोनपे ने भी UPI Lite को लॉन्च कर दिया है। तो आज बात करेंगे कि UPI Lite क्या होता है, UPI Lite के थ्रू आप पैसे कैसे ट्रांसफ़र कर पाएंगे, UPI Lite और UPI में क्या क्या डिफरेंसेस है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि UPI Lite क्या होता है। दोस्तों जिस तरह से हम UPI के थ्रू पैसे किसी को भी भेजते हैं QR code को स्कैन करके या फिर किसी का फ़ोन नंबर टाइप करके, तो वहाँ पे हमें हर पेमेंट पे अपना एक UPI pin डालना पड़ता है। वहीं पे दोस्तों UPI Lite में क्या होगा कि UPI Lite में आपको कुछ लिमिट दे दिया जाएगा जिसमें आप बिना UPI pin enter किए हुए भी पैसे ट्रांसफ़र कर पाएंगे। ये बिल्कुल सेफ़ है, सिक्योर है, इसमें किसी भी तरह का कोई भी स्कैम होने के चांसेस बहुत ही कम है। दरअसल UPI Lite इसलिए लॉन्च किया गया है क्योंकि काफ़ी सारा जो ट्रांजैक्शंस होता था वो 200 रुपये से कम का होता था। ऐसे में बैंक का जो स्टेटमेंट होता था वो काफ़ी भर जाता था, तो इसीलिए यहाँ पे फ़ोनपे, पेटीएम, भीम ने ये फीचर्स लेके आया UPI Lite का, जिसमें अगर आप एक बार 2000 रुपये ऐड करेंगे UPI pin डाल के, उसके बाद अगर आप 200 रुपये से नीचे का कहीं पे भी ट्रांजैक्शन करते हैं, पैसे आप सेंड करेंगे, तो वहाँ पे आपको UPI pin enter करने की ज़रूरत नहीं होगा।
तो दोस्तों ये रहा फ़ोनपे जिसमें आप UPI Lite को यूज़ कर सकते हैं। तो फ़ोनपे को अगर आपने गूगल प्ले स्टोर से अपडेट नहीं किया है तो सबसे पहले उसको आप अपडेट कर दीजिए, तब आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं UPI Lite new करके आ रहा है, जिसमें super fast payment zero failure, यानी कि फेलियर का चांस काफ़ी कम है। तो यहाँ से ऐड मनी का ऑप्शन मिल रहा है। तो चलिए मैं आपको पैसे ऐड करके दिखाता हूँ कि कैसे ऐड होता है और कैसे पेमेंट होता है। उससे पहले यहाँ पे देखिए कि super fast payment with zero failure, यानी कि फेलियर का चांस नहीं है। उसके बाद यहाँ पे एक्सेप्टेड एवरीवेयर लाइक UPI, कोई भी QR code या फिर कोई भी मोबाइल का फ़ोन नंबर, कहीं पे भी पेमेंट हो जाता है। वन क्लिक पेमेंट है। पे अप टू 200 रुपये विदाउट एनी पिन, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि 200 रुपये तक आप पैसे भेज पाएंगे बिना पिन डाले हुए। उसके बाद यहाँ पे एक बार में अप टू आप 2000 रुपये यहाँ पे इसमें ऐड कर सकते हैं। कभी भी आप ऐड कर सकते हैं, उसके लिए कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे 10 रुपये ऐड करके दिखाता हूँ। फॉर एग्जांपल आप जितना भी ऐड करना चाहें कर सकते हैं, 2000 रुपये तक ऐड ईजिली हो जाएगा। तो यहाँ पे ऐड मनी पे जाते हैं, HDFC bank यहाँ पे चूज़ करते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें UPI pin डालने का ऑप्शन मिलेगा, ऐड करने समय UPI pin डालना होगा। तो यहाँ पे चलिए हम अपना UPI pin को एंटर कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम आगे नेक्स्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऐड सक्सेसफुली हो गया। तो यहाँ पे देखिए UPI Lite successfully 10 rupees का ऐड हो चुका है। तो ये आपको अमाउंट कहाँ पे दिखाई देगा, यहाँ पे दिखाई देगा। तो अभी करंट बैलेंस आप यहाँ पे देख सकते हैं। कैसे भेजना है, जैसे कि यहाँ पे आप फ़ोनपे पे जाएंगे, और यहाँ पे आप कोई भी QR code को आप जैसे कि यहाँ पे मैं किसी को पैसे ट्रांसफ़र करके देखता हूँ, पर सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे 10 रुपये करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शंस आ रहा है भेजने के लिए UPI Lite, और यहाँ पे 3 ऑप्शंस आ रहा है, तो इसको मैं सेलेक्ट करके कंटिन्यू करूँगा और यहाँ पे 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 क्लिक करूँगा तो ये चला जाएगा। फ़िलहाल मुझे यहाँ से मैं आपको भेज के भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं पे पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये ट्रांसफ़र हो जाएगा और कोई भी UPI pin डालने की ज़रूरत नहीं पड़ा। तो इस तरह से आप भी UPI का इस्तेमाल कर सकते हैं, UPI Lite का इस्तेमाल कर सकते हैं और ये सक्सेसफुली पैसा ट्रांसफ़र हो चुका है।
UPI और UPI Lite में क्या क्या डिफरेंसेस है, तो कुछ खास डिफरेंसेस आपको देखने को नहीं मिलेगा। UPI से आप जब भी किसी को पैसे भेजेंगे तो उसमें आपको UPI pin enter करना होगा और उसमें किसी भी तरह का और टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है। और UPI Lite में आप जब भी यूज़ करेंगे तो उसमें आप एक दिन में 2000 रुपये ही ऐड कर पाएंगे और उसमें आप मैक्सिमम 200 रुपये ही भेज पाएंगे। UPI Lite इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपको क्या क्या बेनिफिट होगा। सबसे पहला बेनिफिट तो ये है कि अगर आप 200 रुपये से कम का ट्रांजैक्शन करते हैं आपको बार बार UPI pin डालने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल कोई भी QR code को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं, जो कि काफ़ी सहूलियत है। वहीं पे एक नुकसान भी है कि अगर आपका फ़ोन कोई और ले लेता है उसी समय तो वो पैसे ट्रांसफ़र कर सकता है। 200 रुपये से कम का जो भी अमाउंट है वो किसी के भी नंबर पे वो पैसा सेंड कर सकता है। तो ये एक नुकसान है। ये आपको पहले इंश्योर करना होगा कि आप मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो अपने पास रखें, हमेशा आप लॉक करके रखें, सिक्योर रखें।